तो दोस्तों हमने सोचा हमारे साउंड क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाए और अभी जो ऑडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है वो है बोया M1। बहुत दिन से मैंने इसको यूज़ कर रहा था, बोया M1 mic, जो 700 से 800 के बीच में आप लोगों को मिल जाता है, अमेजन, फ्लिपकार्ट या ऑफलाइन में भी मिल जाता है। मैंने सोचा हमारे साउंड क्वालिटी को थोड़ा इम्प्रूव किया जाए और मैंने अभी अभी DSLR लिया था, तो DSLR के साथ वायरलेस कनेक्टिविटी किया जाए साउंड को लेके, तो इसीलिए मैंने मंगाया हूं दोस्तों FD का FM40, जो अभी मतलब बजट सेगमेंट में ये बहुत बढ़िया प्रोडक्ट आ रहा है, तो इसको मैंने मंगाया हूँ। इस वीडियो में मैं आप लोग को इसको Unboxing करने वाला हूँ और इसका साउंड क्वालिटी चेक करेंगे। अभी आउटडोर शूट कर रहा हूँ और बहुत हवा चल रहा है, आप लोग देख भी पा रहे हो। ये बोया M1 के साथ मैं आउटडोर शूट कर रहा हूँ। अभी मैं FD की FM40 version 3.0 को Unboxing करूंगा और साउंड टेस्ट करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगेगा लाइक कर देना, ऐसा ही वीडियो की नोटिफिकेशन चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों ये है FD की FM40 version 3। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, इसके अंदर क्या-क्या मिलता है इसको साइड में रखते हैं। और इसके अंदर पहले एक कैरिंग पाउच मिलता है और इसके अंदर एक नेक बैंड मिलता है, तो इसको भी साइड रखते हैं। और इसके साथ आप लोग को कुछ डॉक्यूमेंट्स मिल जाता है, यहाँ पे यूजर गाइड ही बोल सकते हो। और यहाँ पे क्या-क्या एक्सेसरीज है वो भी हम बात करेंगे। और ये है एक कैरिंग पाउच, इसके अंदर भी कुछ डॉक्यूमेंट्स मिल जाता है, इसको हम रखते हैं साइड में। और सबसे बढ़िया चीज़ है कि ये दोस्तों कैरिंग बॉक्स दिया है दोस्तों, इसके अंदर सारे एक्सेसरीज आप रख सक-, रख सकते हो। और ट्रैवल करने के टाइम ये बहुत हेल्प करेगा आपको जब आप ट्रैवल कर रहे हो तो। तो इसको हम साइड में रखते हैं और इसको ही खोलते हैं। हमारे मेन कंटेंट इसके अंदर है। देख सकते हो दोस्तों FD, FD के तरफ से जो कैरिंग कैश दिया गया है, ये कैरिंग पाउच जो दिया गया है बहुत हार्ड है और सॉलिड है दोस्तों। मतलब, अ, जो बजट में आ रहा है ना ये बहुत बढ़िया है। और मैं आप लोग को लास्ट में बताऊंगा कितने बजट में आता है। तो इसको खोलने के बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे दो साइड में दो एक्सेसरीज रखा गया है। यहाँ पे आप लोग को एक ट्रांसमीटर एक रिसीवर रखा गया है और इसके साथ आप लोग को एक टाइप सी का पोर्ट दिया गया है, कम्बो पोर्ट दिया गया है।
मतलब एडाप्टर नहीं मिल रहा है इसके साथ, आप कोई भी फ़ोन की एडाप्टर से चार्ज कर सकते हो, एक साथ दोनों को कनेक्ट कर सकते हो ये आ, ये वायर के जरिए में। और यहाँ पे और एक केबल मिल रहा है, यहाँ पे एक केबल नहीं है दोस्तों, यहाँ पे दो दो केबल मिल रहा है। ये दो केबल की अलग अलग काम है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो टी आर एस केबल है और ये भी टी आर एस, मतलब ये डी एस एल आर के लिए। यहाँ पे आप लोग देखना टी आर एस केबल से टी आर आर एस, मतलब ये मोबाइल के लिए, आप मोबाइल में भी यूज कर सकते हो और डी एस एल आर में भी यूज कर सकते हो। इसके साथ एक लेवलियर मैक माइक भी दिया गया है। लेवलियर माइक क्यों यूज होता है कि आप अगर इसको डायरेक्टली कलर में माउंट नहीं करना है तो आप लोग इसको भी यूज कर सकते हो, इसको भी साइड में रखते हैं। और एक यहाँ पे क्लिप दिया गया है जो लेवलियर माइक को आपको होल्ड करने के लिए। तो मेन पॉइंट को आते हैं दोस्तों, ये है ये है ट्रांसमीटर। ट्रांसमीटर का क्वालिटी आप लोग देखना दोस्तों, बहुत बढ़िया क्वालिटी दिया गया है। और मैं बताना चाहूँगा इसका जो फील जो है ना, ये एक रबरी मटेरियल के टाइप में दिया गया है और यहाँ पे मैग्नेट दिया गया है, तो आप लोग कहीं पे भी क्लिप कर सकते हो और इसको आप कलर में अटैच कर सकते हो। और इस साइड में आपको टाइप सी की पोर्ट दिख जाएगा जो चार्जिंग करने के लिए, और यहाँ पे पावर बटन दिया गया है जो पावर को ऑन करने के लिए। यहाँ पे आप लोग की एक माइक को इनपुट करने के लिए और इनबिल्ट माइक का यहाँ पे पोर्ट दिया गया है। और वॉल्यूम अप डाउन, आपकी जो साउंड क्वालिटी को आप खुद यहाँ पे जज कर सकते हो और वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो। तो ये रहा दोस्तों ट्रांसमीटर, और इसके ऊपर एक एंटीना दिया गया है दोस्तों, एक देख सकते हो दोस्तों। और इसका जो रेंज बहुत ज़्यादा है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को बताना चाहूँगा 250 फीट तक इसका रेंज है। और मैंने आपको Range Test करके भी दिखाना चाहूँगा। ये अगर आप एंटीना यूज नहीं करना चाहते हो तो आप लोग इसके अंदर घुसा के ऐसे रख सकते हो, बट ये एक चीज़ है कि ये ऐसा रहने वाला है, आप कभी भी यूज करो तो ये ऐसा आपको शो कराएगा। जैसे कि रोड माइक में ये चीज़ें नहीं है, बट यहाँ पे आप लोग को ये चीज़ें आपको देखने मिलेगा। इसको हम रखते हैं इधर। दूसरा यहाँ पे रिसीवर की बात करते हैं तो रिसीवर में ऐसे दो एंटीना मिल जाएगा आप लोग देखना, और रिसीवर में भी वॉल्यूम अप एंड डाउन दिया गया है। और यहाँ पे बताना चाहूँगा यहाँ पे दो पोर्ट दिया गया, दो पोर्ट जो है ये आउटपुट पोर्ट है। आउटपुट से लेके आप डीएसएलआर में कनेक्ट करो या मोबाइल में कनेक्ट करो। उसके बाद जो यहाँ पे एक हेडफोन की सिंबल दिया गया है, यहाँ पे आप ऑडियो को मॉनिटर कर सकते हो दोस्तों। आप क्या बोल रहे हो उसको मॉनिटर करने के लिए ये पोर्ट दिया गया है। उसके साथ यहाँ पे एक चार्जिंग पोर्ट और पावर बटन दिया गया है। और ये जो क्लिप दिया गया है आपकी डीएसएलआर में आप कनेक्ट भी कर सकते हो, ऐसे डीएसएलआर में घुसा भी सकते हो। तो ये रहा दोस्तों पूरा ट्रांसमीटर। अभी मैं आप लोग को indoor and outdoor sound quality सुनाऊंगा, किस किस टाइप का साउंड आ रहा है इंडोर में एंड आउटडोर में। दोस्तों अभी जो साउंड क्वालिटी आ रहा है ये है आउटडोर और ये बोया एम वन माइक। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बोया M1 mic के साथ ये अटैच हुआ है। अभी मैं स्विच करने वाला हूँ FD के तरफ से, आप वहाँ पे देख लेना किस टाइप का साउंड क्वालिटी आ रहा है। तो दोस्तों अभी हम स्विच कर चुके हैं हमारे FD mic के साथ। आप लोग जज करना दोस्तों, मैं यहाँ पे लगभग 15 सेंटीमीटर के डिस्टेंस में बात कर रहा हूँ और हवा बहुत ज़्यादा चल रहा है, यहाँ पे पूरा हवा चल रहा है और हम अभी आउटडोर में है, छत के ऊपर है। और आप लोग जज करना साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है। Sound quality test, mic testing 1 2 3, mic testing 1 2 3। और इसका Range Test करने के लिए मैं अभी दूर को जाऊंगा, आप लोग देखना कितना यहाँ पे रेंज में मिल रहा है। और मैं मेरा जो एंटीना अभी अंदर रखा हूँ, एंटीना को खोला नहीं है। तो दोस्तों अभी हम चेक करते हैं कितना डिस्टेंस तक ये माइक रिकॉर्ड कर सकता है। मैं अभी दूर को जाता हूँ और मेरा जो मैक्सिमम है 20 टू 30 मीटर तक है, 20 से 30 मीटर तक यहाँ पे वो वाल तक जाऊँगा, क्योंकि उससे ज़्यादा नहीं जा पाऊँगा। यहाँ पे आप लोग देखना और मेरा कस्ट्यूम को बिल्कुल भी जज मत करना। मैं यहाँ पे जा चुका हूँ 10 मीटर के दूरी में और अभी मैं 20 मीटर तक जा सकता हूँ। यहाँ पे आप लोग देखना, मैं 20 मीटर तक जा चुका हूँ। क्या आपकी साउंड क्वालिटी ठीक ठाक आ रहा है? और गाइज अभी मैं क्लिप निकाल रहा हूँ और क्लिप निकाल के मुंह में बात कर रहा हूँ, जैसे कि पाँच सेंटीमीटर के दूरी में ऐसे बात कर रहा हूँ, तो आप लोग को साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है जज करना। और यहाँ पे साउंड कट हो रहा है कि नहीं वो भी देखना। मैं थोड़ा दूर में जा रहा हूँ क्योंकि वायरलेस माइक का यही फ़ायदा है कि कितना भी दूरी चल जाओ, मतलब 10 मीटर, 15 मीटर, 20 मीटर, ये तो इनफैक्ट 250 फीट तक जा सकता है। 250 फीट को आप मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए, लगभग 70 टू 80 मीटर तक ये रेंज मतलब आप लोग को बढ़िया साउंड क्वालिटी दे सकता है। अगर आपको डिस्टेंस मेजर करना है कि कितना दूरी तक ये रिकॉर्ड कर सकता है, उसके ऊपर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। उसके लिए आउटडोर जाना पड़ेगा, पूरा बड़े ग्राउंड को जाना पड़ेगा, वहाँ पर आप लोग को मेजर करके दिखा सकता हूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ पे एक लैवलियर माइक भी दिया गया है, इसको हम स्विच करेंगे, किस टाइप का साउंड क्वालिटी आ रहा है वो भी हम देखेंगे। तो दोस्तों हमने अभी लगा दिया है हमारे लैवलियर माइक को, और लैवलियर माइक को चेक करना किस टाइप का साउंड क्वालिटी आ रहा है। मतलब डिस्टेंस तो उतना ही मिलेगा, बट यहाँ पे चेक करना साउंड क्वालिटी किस टाइप का आ रहा है। और यहाँ पे मैं रखूँगा तो यहाँ पे भी चेक करना किस टाइप का साउंड क्वालिटी आ रहा है। आप लोग जज करना और कमेंट ज़रूर करना, क्या आपको ये चीज़ें लेना चाहिए या आपको कुछ दूसरा प्रोडक्ट, मतलब जो हाई रेंज में आता है, जैसे कि रोड की माइक आता है, हाई रेंज आता है, वो अट्ठाईस हज़ार तीस हज़ार तक आता है, वो लेना चाहिए, या ये सात हज़ार पाँच सौ के अंदर ये लेना चाहिए FD की माइक। आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। तो चलिए दोस्तों हम इंडोर अभी चलते हैं, वहाँ पे मैं साउंड क्वालिटी चेक करके आप लोग को दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अभी हम इंडोर में आ चुके हैं और अपने औकात में आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोग जो ऑडियो क्वालिटी सुन रहे हैं वो अभी हमारे FD के माइक से ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। आप लोग चेक करना दोस्तों किस टाइप का साउंड क्वालिटी आ रहा है। और मैं अभी मतलब माउथ के पास में ही बात कर रहा हूँ। अभी अगर मैं क्लिप करने जाऊँ तो यहाँ पे मैं शर्ट में क्लिप कर दिया और किस टाइप का ऑडियो क्वालिटी आ रहा है आप लोग ज़रूर बताना। यहाँ पे थोड़ा इको का प्रॉब्लम भी हो सकता है, इको क्योंकि इंडो रूम 10 बाई 10 का रूम है तो यहाँ पे इको का प्रॉब्लम हो सकता है। बट अभी आप जो सुन रहे हो ये है इनबिल्ट माइक्रोफोन, जो आपकी ट्रांसमीटर की इनबिल्ट माइक्रोफोन। अभी मैं आप लोग को सुनाने वाला हूँ एक लेवलियर माइक, जिसको मैं यहाँ पे कनेक्ट करूँगा और किस टाइप का ऑडियो क्वालिटी आ रहा है वो भी आप लोग को बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे अभी हम कनेक्ट करते हैं लेवलियर माइक। तो फिलहाल अभी लेवलियर माइक कनेक्ट कर दिया हूँ। यहाँ पे आप लोग देखना आ, किस टाइप का ऑडियो क्वालिटी आ रहा है वो जज करना। और मैं अभी इसको क्लिप भी करने वाला हूँ और क्लिप लगाने के बाद यहाँ पे मैंने माउंट कर दूंगा। तो किस टाइप का ऑडियो क्वालिटी आ रहा है आप लोग मुझे कमेंट करना। मैं अभी फ़िलहाल सुन नहीं पा रहा हूँ, जब एडिट करूँगा तब मैं इसका ऑडियो क्वालिटी सुनूंगा और किस टाइप का ऑडियो क्वालिटी आ रहा है मैं आप लोग को बताऊंगा। बट अभी मैं सुन नहीं पा रहा हूँ, आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं ये कमेंट ज़रूर करना। तो इतना दोस्तों छोटा सा वीडियो, छोटा नहीं बहुत लंबा हो चुका है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। बट आप लोग को पूरा क्लियर हो गए होंगे 7500 के अंदर किस टाइप का ऑडियो क्वालिटी आप लोग को मिल रहा है। जो रोड माइक है वो 28,000 का है दोस्तों, और प्राइस डिफरेंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। तो साउंड क्वालिटी थोड़ा बहुत अगर रोड से कम हो रहा है तो मेरे को तो मंजूर है, मेरे को एक्सेप्टेड है, क्योंकि मैं रॉ ऑडियो कभी भी यूज़ नहीं करता हूँ। बट आप जो सुन रहे हो अभी रॉ ऑडियो है, मैं कभी भी रॉ ऑडियो को यूज नहीं करता हूँ। उसको थोड़ा बेस बूस्ट कर देता हूँ, ट्विटर थोड़ा बढ़ा देता हूँ, नॉइज़ थोड़ा कैंसलाइज कर देता हूँ। बट आप इस जो पूरा वीडियो में देख रहे हो वो सारे अनएडिटेड ऑडियो क्वालिटी। तो चलिए दोस्तों यही था पूरा डिटेल्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।